सब्सक्राइब कीजिए PETS PLAZA चैनल को, उसके साथ बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए लेटेस्ट डॉग वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
JAI HIND FRIEND, MAI HU APKA DOST AAJ KA HOST KARAN PRASAD OR AAP DEKH RAHE HAIN APKA FAVOURITE YOUTUBE CHANNEL PETS PLAZA। AAJ KA jo video hone wala wo kafi important hone wala video। जैसे कोई भी न्यू कमर्स हो डॉग लाइन में या शौक के लिए पालना चाहते हैं या कोई ब्रीडिंग लाइन के लिए पालना चाहते हैं, तो उनके मन में दो सवाल सबसे पहले आता है। एक आता है जो कोई भी ब्रीड आप लो तो उसका जो प्राइस हो, क्या प्राइस होना चाहिए, फर्स्ट सवाल ये आता है। सेकंड आता है क्या खर्च आना चाहिए डॉग फूड के ऊपर या क्या खिलाना चाहिए। तो आज मैं इस वीडियो में एक पॉइंट पे कवर करने वाला हूँ जो कि है प्राइस के ऊपर। जैसे कि आपने वीडियो में देख रहे हो कि Great Dane के पपीज़ है, एडल्ट है, तो आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है Great Dane Price के ऊपर, Price In India। India में आपको Great Dane का जो यदि पपीज़ आप लेना चाहते हो तो क्या प्राइस आपको पेड करना पड़ेगा, कैसा प्राइस पेड करना पड़ेगा, आपको कहाँ से लेना चाहिए और क्या उनका डाइट होगा, और इस डॉग के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के माध्यम पे दूंगा। जैसे कि आप ये डॉग देख रहे हो, ये one of the most longest tallest dog breed है जो कि काफ़ी लंबा और काफ़ी चौड़ा होता है। ये बहुत लंबे डॉग ब्रीड होते हैं। बहुत सारे जो डॉग लवर है वो इस ब्रीड के बारे में जानते हैं, बट कुछ ऐसे डॉग है, डॉग लवर है या कुछ ऐसा इंसान है जो इस ब्रीड के लिए, ये ब्रीड उनके लिए एकदम नया है, मतलब वो इस ब्रीड के बारे में कुछ नहीं जानते। तो आज मैं इस वीडियो में फुल डिटेल के साथ आपको बताऊंगा। आप ये वीडियो को बस एंड तक देखें, पूरा वीडियो को देखें, स्किप ना करें, तो आप इस ब्रीड के बारे में एटलीस्ट 50% नॉलेज आपको मिल जाएगा। जैसे कि ये जो डॉग ब्रीड है ये एक जर्मनी से बिलोंग करता है। ये जो डॉग ब्रीड है ओरिजिन इनका जर्मनी से है और इनकी लाइफ स्पैन की बात की जाए तो इनका लाइफ स्पैन थोड़ा कम होता है, जैसे कि 8 से 10 साल तक। क्योंकि आप, आपने ये एक चीज़ नोटिस किया होगा, जितने छोटे डॉग ब्रीड आप, आप लोगे, जितना छोटा, जैसे toy pom, culture pom, pug, beagle, इन लोगों का लाइफ स्पैन काफ़ी लंबा होता है। और जितने लार्ज साइज़ के डॉग ब्रीड लोगे आप, उनका लाइफ स्पैन काफ़ी कम होता है। उनमें से एक Great Dane भी है। Great Dane का लाइफ स्पैन काफ़ी कम होता है, 8 से 10 साल के। बट ये एक पेपर वर्क है, मतलब पेपर में बोलने वाला या साइंटिफिक नॉलेज के हिसाब से ये बताया जाता है। बट आपके ऊपर है कि आप अपने डॉग को कैसे रख रहे हो, रख रखाव आप कैसे कर रहे हो। यदि आप अपने डॉग को एक अच्छा मल्टीविटामिन, कैल्शियम, डॉग फूड, एक अच्छा एटमॉस्फेयर, एक अच्छा हेल्दी फैमिली आप प्रोवाइड करवा रहे हो, तो आपका डॉग ये 10 से क्या 15 साल तक भी जी सकता है। ठीक है, तो ये एक पेपर वर्क है। पेपर में जैसे ओरिजिन या लाइफ स्पैन लिखा जाता है, वैसे 8 से 10 साल तक ये जीता है, बट आप इसे अच्छे से रखोगे तो उससे भी ज़्यादा ये जी सकता है। अब बात करते हैं इनके फूड के ऊपर। तो इनका जो फूड होता है वो काफ़ी कैल्शियम भरा फूड होना चाहिए। जैसे कि इनका जब बोन स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा है, लॉन्ग होते हैं, सबसे लंबे डॉग में से एक होते हैं। तो इनका जो कैल्शियम आपको प्रोवाइड करवाना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू the body, जितना बॉडी का वेट होता है उसके हिसाब से आपको कैल्शियम देना पड़ता है, प्लस मल्टीविटामिन और एक अच्छा हेल्दी फूड देना पड़ता है। आप यदि डॉग फूड दो या आप घर के खाने दो तो उसमें चिकन या उसमें बोन का जो बोन का जो पीसेस होता है, मटन देना पड़ता है आपको। तो इस टाइप के डॉग फूड आपको देना पड़ता है, क्योंकि ये एक ऐसा डॉग ब्रीड है, ये एक बजट फ्रेंडली डॉग ब्रीड नहीं है, ये एक कॉस्टली डॉग ब्रीड है। इसको आप कॉस्ट के हिसाब से आप रख सकते हो। आपका यदि कॉस्ट अच्छा है तो इस डॉग को आप एडॉप्ट कर सकते हो। यदि आपका फैमिली बैकग्राउंड अच्छा है या आपका पास स्पेस है तो आप अपने डॉग को रख सकते हो। तो इनका जो फूड के बारे में मैंने बता दिया। एडल्ट स्टेज में अब जाएगा तो आप दो टाइम इनको फूड दे सकते हो, बहुत अच्छा रहेगा इनके लिए। और अब बात करते हैं इनके कैसे रख रखाव करना चाहिए, कहाँ रखना इनको अच्छा होता है। तो आपका जो घर है वो एटलीस्ट छोटा हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट उनके बैकयार्ड होना चाहिए या फ्रंट में स्पेस होना चाहिए या आपके घर के आसपास कोई ग्राउंड होना चाहिए बड़ा सा, जहाँ पर आप अपने डॉग को ले जा सको। क्योंकि यदि इतना बड़ा डॉग ब्रीड, इतना बड़ा या लार्ज साइज़ का डॉग ब्रीड है, यदि आप इसे सब समय घर पे बांध के रखोगे तो ये डॉग ब्रीड पे बहुत सारे प्रॉब्लम, बहुत सारे डिजीज़ लग होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। यदि आप अपने डॉग को जितना हेल्दी एटमॉस्फेयर दोगे, फॉर एग्जांपल रनिंग करवाओगे, जॉगिंग करवाना है, अपने फैमिली मेम्बर के साथ रखना है, अच्छा हेल्थ, तो आपका डॉग बहुत अच्छे से रहेगा। आपका थोड़ा स्पेस चाहिए इनको, एटलीस्ट मॉर्निंग में half an hour, one and half hour लगेगा, और शाम को भी आपको इवनिंग के टाइम में भी वन एन आवर इनको देना पड़ेगा। और ये फैमिली के साथ और सिंगल पर्सन के लिए भी काफ़ी अच्छा डॉग ब्रीड है। अब बात करते हैं इनके डिजीज़ के बारे में, इनको क्या कौन कौन सा डिजीज़ लग सकता है। जैसे कि ये लॉन्ग टॉल ब्रीड है, लार्ज ब्रीड है, तो हिप डिप्लेसिया, एल्बो डिप्लेसिया वो कॉमन है। तो ये भी डिपेंड करता है कैसे ब्लड लाइन आप चूज़ कर रहे हो। अच्छे डॉग से, अच्छे ब्लड लाइन से लोगे तो ये भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, ठीक है। तो ये कॉमन प्रॉब्लम प्रॉब्लम आता है, या बोन के लेके रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ सकता है, बोन वीक हो जाता है, या कैल्शियम आप अच्छे टाइम पे प्रोवाइड नहीं करते हो तो उस उस समय से लेके आपको प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप जब कोई भी Great Dane के पपीज़ लो तो आपको एक अच्छे पेट शॉप से लो या कहीं से भी आप लो रहे तो आपको एक डॉक्टर के रिकमेंडेड में ऑलवेज़ रहना पड़ेगा कि आपको कब कैल्शियम खिलाना चाहिए, क्योंकि कैल्शियम खिलाने या मल्टीविटामिन खिलाने का भी प्रोसेस होता है, वो तीन फाइल से लेके पाँच फाइल तक आपको खिलवाना पड़ता है डॉक्टर के रिकमेंडेड पे, तो आप उसमें गैप नहीं कर सकते हो।
तो ये हो गया इनका डाइट के बारे में, हेल्थ के बारे में। अब बात करते हैं कि इनको कहाँ से आपको लेना चाहिए। एक अच्छा डॉग ब्रीड आपको लेना है तो आपको एक ट्रस्टेबल पर्सन से लेना चाहिए। ये बहुत सारे इंडिया में हर एक स्टेट में एक अच्छा अच्छा डॉग ब्रीडर है जो कि Great Dane, specially Great Dane breed करते हैं। कोलकाता में भी है। कोलकाता में यदि आपको लेना है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आपको नंबर प्रोवाइड करवा दूंगा, या मेरे पास जो पपीज़ होंगे वो भी अवेलेबल करवा दूंगा मैं। पंजाब में है, दिल्ली में है, जो बेंगलोर में है, केरला में है, बहुत सारे डॉग ब्रीडर है। आप सर्च करके लो। यदि आप अपने घर पे कोई भी डॉग ला रहे हो, किसी भी डॉग ब्रीड के हिसाब से ला रहे हो, तो आपको वो आपके साथ, आपके फैमिली के साथ आठ से दस साल से पंद्रह साल तक रहेगा। तो आप ऐसा एक डॉग नहीं लाना चाहोगे जो एक प्योर ब्रीड ना हो या अच्छा नहीं, नहीं, नहीं निकले इन फ्यूचर में। तो ऐसा एक डॉग लाओ जो कि आपके साथ रहे और एक प्योर ब्रीड हो, क्योंकि प्योर ब्रीड आप यदि कोई भी डॉग ला रहे हो, क्योंकि डॉग तो प्यारा ही होता है, सब कोई पसंद करते हैं। यदि आप कोई भी डॉग ला रहे हो, उसे आप एक्सेप्ट कर रहे हो, बाद में आपको पता चले ये प्योर ब्रीड ना है, तो आपका मन टूट जाता है उस समय में। तो एक अच्छे रेपुटेड ब्रीडर से लो। यदि आप पेट शॉप से ले रहे हो, आपको नॉलेज नहीं है, पेट शॉप से ले रहे हो, तो आपको at least father, father mother आपको देखना बहुत ज़रूरी है। फादर मदर आप देख के ही लेना, विदाउट फादर मदर आप मत लेना। अब बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर, इनका जो प्राइस, प्राइस क्या होता है, कितना प्राइस इनका अच्छा एक डॉग लेने के लिए कितना प्राइस देना पड़ता है। स्टार्टिंग प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ और एंडिंग प्राइस बताऊँगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग जो प्राइस है वो 25 से लेके 30,000 के आसपास आपका एक अच्छा से अच्छा डॉग स्टार्ट हो जाता है डॉबर Great Dane का, विदाउट के सी आई रजिस्टर। यदि आपको के सी आई रजिस्टर लेना है तो 35 प्लस आपको जाना पड़ेगा। ये बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कोट कलर में पाए जाते हैं, ब्लैक में, मार्ली क्वीन में पाए जाते हैं और भी बहुत सारे डिफरेंट कलर में पाए जाते हैं, ठीक है। स्किन कलर में, फ़ॉन कलर में, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर में पाए जाते हैं, बहुत मार्किंग के साथ पाए जाते हैं। ब्लैक में वाइट, वाइट में ब्लैक या ऐश कलर में बहुत सारे डिफरेंट मार्किंग के साथ पाए जाते हैं। आप अपने अपने नज़दीकी जो भी ब्रीडर है उनके पास जाए, उनसे बात करें कि आपको कौन सा डॉग, कौन सा कलर चाहिए, या आप नेट में भी सर्च कर सकते हैं उनका नाम, उनका एग्जैक्ट क्या वेट होना चाहिए, क्या होना चाहिए, उसके हिसाब से आप अपने डॉग को वहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं एंडिंग प्राइस के बारे में। तो एंडिंग प्राइस बोल के कुछ नहीं है, कोई भी ब्रीड के लिए यदि एक्सपेंसिव ब्रीड है उसके लिए एंडिंग प्राइस कुछ नहीं होता है, क्योंकि ये 5 लाख 10 लाख के आसपास भी चले जाते हैं। 35 से के C I registered puppies start होने वाले हैं, 25 से लेकर 30,000 के आसपास without K C I registered puppies start होने वाले हैं। और ये लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख या 1000 के आसपास भी रहते हैं, अकॉर्डिंग टू the quality और ब्लड लाइन के ऊपर कि उनका फादर मदर कहाँ से इंपोर्ट किया गया है, इनके इनके जो ब्लड में कोई इंपोर्ट है कि नहीं है, ग्रैंडफादर या फादर, तो वो बहुत सारा डिपेंड करता है। और पेपर, पेपर आप यदि कोई भी एक्सपेंसिव डॉग ब्रीड ले रहे हो तो मैक्स ये आप चीज़ को फॉलो करना पड़ेगा कि आप पेपर ज़रूर से ज़रूर ले, विदाउट पेपर, पेपर आप डॉग, कोई भी डॉग आप बाई ना करें, पेपर ज़रूर से ज़रूर लें। तो होपफुली फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना चाहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और इसके साथ एक बेल आइकॉन भी अपीयर हो जाए कि आप उसको ऑल करके क्लिक कर दें कि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ यूट्यूब चैनल में तो सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए नोटिफिकेशन के माध्यम से। और यदि आपके पास फ्रेंड सर्कल में डॉग लवर है, पेट लवर है, तो आप उसे ये वीडियो शेयर करें। और यदि आप मुझसे बात करना चाहते हो डायरेक्ट तो आपको इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है और स्क्रीन में भी दिख जाएगा, तो वहाँ जाकर आप मुझे फॉलो करें। कुछ भी क्वेश्चन हो डॉग के रिगार्डिंग, कुछ भी क्वेश्चन हो क्वालिटी के ऊपर या प्राइस के ऊपर, तो आप मुझे वहाँ पर डीएम कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और मेरा PETS PLAZA नाम से फेसबुक में पेज है और एक ग्रुप भी है जहाँ पर आप बहुत डिफरेंट डिफरेंट ब्रीडर से, बहुत डिफरेंट डिफरेंट लोग से जो डॉग लवर है वहाँ से आप मिल सकते हैं। वहाँ बहुत सारे पर्सन हैं तो वहाँ भी आप जाके जुड़ सकते हैं, आपको कुछ ना कुछ नॉलेज वहाँ से भी मिल सकता है। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट अनदर वीडियो के साथ। अभी के लिए जय हिंद, वंदे मातरम फ्रेंड।